दोस्तों बात करने वाले हैं BSF में निकली नई भर्ती का जो है फॉर्म कैसे फिल करेंगे। BSF में आप देखेंगे तो ग्रुप बी टाइप के जो है वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें इंजीनियरिंग जो डिपार्टमेंट है उसमें वैकेंसी, इसके अलावा जो है ग्रुप सी टाइप की वैकेंसी है, ये भी इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में। इसके अलावा एयर विंग में भी आपको वैकेंसी देखने को मिलेगी ग्रुप सी टाइप की। तो ये तीन वैकेंसी जो है निकाली गई है, इसका लास्ट डेट जो है पंद्रह अप्रैल है। कैसे आपको फॉर्म को भरना है Step by step मैं आपको जो एक लाइव फॉर्म फिल करके बताऊंगा, ताकि आपको फॉर्म फिल करने में किसी प्रकार की मिस्टेक ना हो। ऑलरेडी मैंने जो है इस भर्ती के बारे में डिस्कस किया हुआ है, वो वीडियो नहीं देखें तो देख लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप देखेंगे तो वेरियस पोस्ट आपको देखने को मिलेंगे, किसी में जो है तेरह पंद्रह, किसी में बाईस पद है, किसी में नौ पद है। इस तरह से आप देखेंगे आपकी वैकेंसी जो है निकाली गई है। कुछ खास ज्यादा वैकेंसी नहीं है, लेकिन हाँ जितना है अच्छा है। और इस तरह के जो डिपार्टमेंट होते हैं इसमें इतना ही वैकेंसी आते भी रहती है हर साल। तो चलिए समझते हैं कि कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है Step by स्टेप। देखिए फॉर्म भरने के लिए आपको इसी वेबसाइट पर आना होगा, ये recruitment dot B S F dot G O V dot in की वेबसाइट है। यहाँ आपको देखिए एक ऑप्शन मिलता है लॉगिन का, आप लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे कॉर्नर पे। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है रजिस्टर हेयर का, आप इस पे क्लिक करते हैं। फिर आपको अपना जो है यहाँ पे नाम लिखना होता है, पूरा नाम, फिर यहाँ पे मोबाइल नंबर, फिर ईमेल आईडी लिखना होता है और जनरेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाता है। ओटीपी को वेरीफाई करके प्रोसेस करते हैं। देखिए अगर आप पहले से BSF का कोई भी वैकेंसी का फॉर्म भरे हैं तो आप उसके थ्रू लॉगिन भी हो सकते हैं। पिछले कभी आपने फॉर्म भरा होगा तो कैंडिडेट्स लॉगिन पे जाएंगे, अपना email ID, password, captcha code भर के लॉगिन कर सकते हैं। दोबारा आपको रजिस्ट्रेशन करने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन अगर आप पहली बार BSF का फॉर्म भर रहे हैं तो आपका रजिस्टर हेयर का ऑप्शन मिलता है, आप यहाँ से जो है अपनी जानकारी को भर के रजिस्ट्रेशन करना होगा आपको, ठीक है ना। तो चलिए हम यहाँ पे नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी लिखिए, गेट ओटीपी पे क्लिक करते हैं। ओटीपी वेरीफाई करते हैं फ्रेंड्स। अगले स्टेप में आपको आइडेंटिटी डिटेल्स पूछेगा, मतलब क्या कि आप कोई एक आइडेंटिटी प्रूफ दीजिए। जैसे आप देखेंगे यहाँ पे आधार कार्ड है तो आधार कार्ड पहले चूज करेंगे, आधार संख्या लिख देंगे। ये सबके लिए मैंडेटरी आधार कार्ड देना। अब नीचे आएंगे तो दूसरा आईडी प्रूफ आपको देना होगा, जैसे आप पासपोर्ट है, आधार भी आप दोबारा दे सकते हैं, वोटर आईडी कार्ड है, ड्राइविंग लाइसेंस है, तो बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जा सकते हैं। पैन कार्ड भी है, कोई भी आईडी प्रूफ यहाँ पे भी आप चूज करेंगे उसकी संख्या लिख देंगे। तो ये दो आईडी प्रूफ आपको देना जरूरी है। एक तो आधार कार्ड सबसे ऊपर आएगा, उसको आपको देना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, जो कि आप यहाँ सीधे आधार कार्ड ही आएगा। बाकी का आईडी प्रूफ आप यहाँ से चूज करके उसकी संख्या यहाँ पे लिख देंगे। यहाँ अपना डेट ऑफ बर्थ की चॉइस करेंगे, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है यहाँ से आप देखेंगे कैलेंडर ओपन हो जाएगा। पहले ईयर को कंफर्म करना होगा, फिर आपको यहाँ पे जो है डेट को कंफर्म करना होगा, फिर आपको जो है मंथ को, फिर आपको इस तरह से देखिए आ गया आपका डेट ऑफ बर्थ। अब यहाँ आयु भी लिख देगा आपका, तो इस तरह से आप डेट ऑफ बर्थ को लिखेंगे अपना जो भी डेट ऑफ बर्थ है। यहाँ नेशनलिटी आपका इंडियन आएगा, इंडियन चूज करेंगे। यहाँ पे आपको फादर्स नेम, यहाँ पे मदर्स नेम। तो जिस तरह से देखिए मैट्रिक के मार्कशीट पे, सर्टिफिकेट पे स्पेलिंग होता है ना, उसी तरह से सभी जानकारी को लिखना होता है, अलग अलग मत लिखिएगा, ध्यान रहे। फिर यहाँ पे आपको जो है एक बॉडी में पहचान बतानी है, जैसे कि तिल का निशान, कटा का निशान, मैंने लिखा अ कट मार्क ऑन हेड, मतलब मेरे हेड पे जो है कट मार्क का निशान है तो फोरहेड कर देता हूँ सर के ऊपर इस तरह से, ठीक है ना। तो ऐसे आपको क्या करना है, अपनी जो है जानकारी को भरना है हर चीज को अच्छे से। अभी आपको जेंडर बताना है, मेल है कि फीमेल है, मैरिड है कि अनमैरिड है, यहाँ पे आपको बताना है। इसके बाद आप नीचे आएंगे तो पूछेगा कि domicile details, do you have a domicile certificate, आपके पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट तो यस करेंगे, नहीं है तो नो कर सकते हैं, है तो यस करेंगे। किस राज्य के निवासी हैं आप, अपना राज्य का निवासी बताएंगे। फिर डोमिसाइल का सर्टिफिकेट नंबर क्या है, मतलब निवास के प्रमाण पत्र की संख्या, वो आपको यहाँ पे लिख देना है। इसके बाद आपको कैटेगरी रिजर्वेशन का ऑप्शन आएगा तो यहाँ पे आप बताएंगे आप हिंदू मुस्लिम क्या है, किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, S C S T OBC, जो भी कैटेगरी से आप बिलोंग करेंगे उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे जानकारी खुल के आएगी। जैसे हमने यहाँ पे ओबीसी चूज किया तो पूछ रहा है क्या आप जो है नॉन क्रीमी लेयर से संबंधित अगर हैं तो यस करेंगे, और अपना जो है क्रीमी लेयर की सर्टिफिकेट वगैरह की जानकारी यहाँ पे देंगे, किस राज्य से आपने बनवाया हुआ है और किस डिस्ट्रिक्ट से बनवाया हुआ है। फिर आपका जो है इशूइंग अथॉरिटी कौन है, सर्कल ऑफिसर है या डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है, मतलब जिसके द्वारा भी आपने बनवाया हुआ है वो सर्टिफिकेट, उसका नाम यहाँ पे आपको लिख देना है। मान लीजिए आपके इसमें से मैच नहीं कर रहा है तो आप अदर चूज करेंगे और यहाँ पे आपको जो है उसका सर्टिफिकेट इशूइंग डेट आपको चूज कर लेना है। तो ये आपको भरना है इस तरह से सर्टिफिकेट की जानकारी। अब यहाँ पे मान लीजिए आप यहाँ पे चूज करते हैं एससी, तो एससी के अकॉर्डिंग यहाँ पे जानकारी आपको खोल के आएगा। अब यहाँ पे हम चूज करते हैं ईडब्ल्यूएस, तो ईडब्ल्यूएस की जानकारी यहाँ पे आपको भरना होगा। तो ऐसे क्या करेंगे आप जो है अपने कैटेगरी सर्टिफिकेट के बारे में जानकारी को देंगे। अब यहाँ पे मोड ऑफ recruitment पूछ रहा है तो आपको यहाँ पे बताना है डायरेक्ट एंट्री या एक्स सर्विसमैन के थ्रू आप आ रहे हैं इसमें, या BSF डिपार्टमेंटल candidates हैं, कंपोनेंट अपॉइंटमेंट है, गवर्नमेंट एम्प्लॉय आप ऑलरेडी रह चुके हैं अदर देन BSF, आपको डायरेक्ट एंट्री चूज करना अगर आप फ्रेश candidates हैं तो। अब यहाँ पूछ रहा है कि आर यू विकलांग, तो ये नो ही रहेगा क्योंकि विकलांग पर्सन जो है BSF में जा ही नहीं सकते हैं। Are you ex service man, ये भी नो रहेगा। डिपार्टमेंटल candidates यहाँ पे आपको नो कर रहा है ऑलरेडी। फिर यहाँ पे आपको सेव एंड नेक्स्ट कर देना है। सेव एंड नेक्स्ट करते हैं, अगले स्टेप में आपको जो अपना एड्रेस भरने का ऑप्शन आएगा तो आप यहाँ पे परमानेंट एड्रेस को भरेंगे, अच्छे से प्रॉपर एड्रेस भरना है। यहाँ पे पिन कोड लिखना है, राज्य, डिस्ट्रिक्ट, उसके बाद से सिटी, फिर पुलिस स्टेशन, पोस्ट ऑफिस, तहसील आपको लिखना है। तो इस सारे चीजों को आप यहाँ पे लिखेंगे, अच्छे से अपना जो एड्रेस को भरेंगे। कोरस्पोंडेंस एड्रेस पूछ रहा है, यानी पत्राचार का पता, ऊपर वाला एड्रेस परमानेंट सेम है तो इसको ठीक करेंगे, सेम सेम कॉपी हो जाएगा, अलग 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 भी लिख सकते हैं। इसके वजह से आपको सेव एंड नेक्स्ट कर देना है। एड्रेस भरने के बाद सब नेक्स्ट करेंगे। अब अगले स्टेप में आपसे पूछेगा आपके पास एनसीसी है, एनसीसी है तो यस करेंगे, नहीं है तो नो करेंगे। आप स्पोर्ट्स अचीवर हैं, अगर है तो यस करेंगे, वरना नो करेंगे। इसके साथ आपकी हाइट क्या है, आपकी जो चेस्ट क्या है, आपका वजन क्या है, आपको यहाँ पे बता देना है। सेंटीमीटर में लिखना है, यहाँ पे सेंटीमीटर में, और यहाँ केजी में लिखना है वजन को। फिर आपको कहीं से ब्लैक लिस्ट किया गया, क्रिमिनल केस वगैरह आपके अगेंस्ट है, यस नो में बताएंगे। कम्युनल राइट्स के आप जो है दंगे जो हुए थे उसमें आप हैं तो यस करेंगे, वरना नो करेंगे। फिर आपको नेक्स्ट कर देना है। अब अगले स्टेप में देखेंगे आपको इस प्रकार से ऑप्शन खुल के आएगा आ, जो है आपका ये एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ऐड करने का। देखिए यहाँ पे आपको बारी बारी से जो है ना जहां तक आपने क्वालिफिकेशन को फुलफिल किया हुआ है वो सब आप जानकारी को यहाँ पे ऐड करेंगे। पहले आपको मैट्रिक ऐड करना है, फिर इंटरमीडिएट, इसके आगे अगर आपने आईटीआई किया तो आईटीआई, डिप्लोमा, ग्रेजुएशन जो भी आपने कर रखा हुआ है बारी बारी से क्या करेंगे ऐड करके। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए पहले आप मैट्रिक चूज करिए, फिर उसका सर्टिफिकेट नंबर, उत्तीर्ण वर्ष, राज्य किस राज्य से आपने किया, बोर्ड का नाम क्या है, ऐड पे क्लिक करेंगे तो नीचे में वो जो जानकारी ऐड हो जाएगा। फिर जब हम हाई स्कूल का जानकारी ऐड कर लेंगे तो अगर मान लीजिए हम इसके बाद हम आईटीआई किए हैं तो हम यहाँ पे आईटीआई जाएंगे, आईटीआई देखेंगे कहाँ है आईटीआई, फिर उसका आईटीआई का सर्टिफिकेट नंबर, पासिंग है, राज्य, यूनिवर्सिटी ऐड करेंगे।
वो ऐड हो जाएगा। तो ऐसे आपको बारी बारी से सभी अपने जो है क्वालिफिकेशन की जानकारी को ऐड कर लेना है। क्वालिफिकेशन की जानकारी ऐड करके जैसे आप नेक्स्ट करेंगे, अगले स्टेप में पूछे आप क्या आप जो है ऑलरेडी इंप्लॉय हैं, अगर इंप्लॉय हैं तो यस करेंगे वरना नो करेंगे। वर्क एक्सपीरियंस आपके पास है तो इसकी जानकारी आप यहाँ पे ऐड करेंगे, नहीं तो इसे आप जो है सेव करके आगे बढ़ेंगे। अब यहाँ पे नेक्स्ट करता हूं मैं। नेक्स्ट करते ही फ्रेंड्स यहाँ पे अब आपको जो है आपका डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने का ऑप्शन आएगा। अब यहाँ पे आपसे जो भी डॉक्यूमेंट्स मांगे जा रहे हैं वो सभी डॉक्यूमेंट्स को आपको क्या करना है, यहाँ पे अपलोड करना है। जैसे यहाँ पे फोटोग्राफ मांगा जा रहा है, यहाँ पे सिग्नेचर मांगा जा रहा है, यहाँ पे आपको दसवीं क्लास का जो सर्टिफिकेट मांगा जा रहा है, इंटरमीडिएट जानकारी मांगा जा रहा है, आईटीआई मांगा जा रहा है, यहाँ पे जो भी आपका कास्ट सर्टिफिकेट आपने बताया उसकी जानकारी यहाँ पे मांगी जा रही है। तो ये आप देखेंगे डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पे मांगे जा रहे हैं। देखिए आप जो प्रोफाइल में जानकारी ऐड करते चले जाएंगे ना उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे मांग रहा है। जैसे हमने यहाँ पे बारहवीं की जानकारी ऐड किया, आईटीआई की जानकारी ऐड किया, तो हमसे आईटीआई और बारहवीं की जानकारी मांग रहा है। हमने यहाँ पे अपना कास्ट सर्टिफिकेट जो चूज किया उसकी हम जानकारी यहाँ पे ऐड करेंगे, क्योंकि हमने वहां पे बताया कि हम जो है इस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। तो ये सब आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे जो आपने यहाँ पे जानकारी भरते हुए आया उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो है आपसे डॉक्यूमेंट्स जो है मांगी जा रही है। अब देखेंगे यहाँ पे आपको जो फोटोग्राफ और सिग्नेचर होना चाहिए वो जो है बताया गया कि 30 से लेकर 100 के बीच होना चाहिए। सॉरी, फोटोग्राफ 30 से 100, सिग्नेचर 20 से 50 और बाकी का जो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट या कास्ट सर्टिफिकेट या जो भी क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट है वो 30 से 100 के भी के बीच होना चाहिए। और जेपीजी पीडीएफ कोई भी फॉर्मेट में आप यहाँ पे अपलोड करेंगे। यहाँ पे आप देख रहे हैं इस तरह से आपको बताया गया। फिर आपको डिक्लेयर करना है और यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। सेव एंड नेक्स्ट करते हैं फ्रेंड्स। अब आपको जो है यहाँ पे क्राइटेरिया वाले ऑप्शन में आपको आ जाना है। डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर जैसे आप नेक्स्ट करेंगे आपका इस प्रकार से जो है गाइडलाइंस खुलेगा, आप गाइडलाइंस को पढ़ेंगे। अब आपको इसे क्लोज करना है। क्लोज करते हैं फ्रेंड्स आपका यहाँ पे प्रोफाइल जो है कंप्लीट हो जाता है। प्रोफाइल कंप्लीट होने के बाद से देखिए थोड़ा सा समय लग रहा है ओपन होने में, मैं वेट कर लेता हूँ। यहाँ पे प्रोफाइल ओपन होते ही फ्रेंड्स आपको क्या करना है, यहाँ पे रिक्रूटमेंट ओपनिंग्स पे आपको क्लिक करना है। रिक्रूटमेंट ओपनिंग्स पे जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपका जो भी करंट रिक्रूटमेंट चल रहा है उसका यहाँ पे शो हो जाएगा। देखिए इस तरह से शो हो रहा है। अब आप जिस भी पद के लिए एलिजिबल है उसके सामने अप्लाई का बटन मिलेगा, आप अप्लाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे आप अप्लाई वाले बटन पे क्लिक करेंगे उसके लिए आप जो है फॉर्म फिलअप स्टार्ट कर देंगे। ये देखिए आपको पोस्ट चूज करना है कि आप किस पद के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं। देख रहे ना आ गया। आपको जो है अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे जानकारी को चूज कर लेना है। फॉर एग्जांपल हमने यहाँ पे स्टोर मैन चूज किया। अब यहाँ पे देखेंगे तो इस तरह से जो है हमारा फॉर्म खुल के आ जाएगा। अब हम यहाँ पे जो है क्वालिफिकेशन को चूज करेंगे। देखिए यहाँ पे इस तरह से पूछ रहा है मेट्रिकुलेशन पास है, आपको हाँ कर देना है। फिर पूछ रहा है कि क्या आपके पास दो साल का वर्किंग एक्सपीरियंस है। तो देखिए जिस भी पद के लिए फॉर्म भरेंगे ना उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे जो भी जानकारी है वो मांगेगा आपसे। आपके पास वर्किंग नॉलेज है कंप्यूटर का, आपको यहाँ पे यस नो में बता देना है। फिर यहाँ पे आपको ना जो है श्रेणी बताना है जनरल यहाँ पे। फिर आपकी हाइट जो है ऑटोमेटिक उठाया हुआ है। आपको अगेन यहाँ पे जो है अपलोड क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट और एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपको यहाँ पे अटैच करना है। जिस भी पद के लिए आप फॉर्म भरेंगे उसके अकॉर्डिंग ही जानकारी यहाँ पे आपसे मांगेगा। अगर आप उस पद के लिए एक्सपीरियंस बोला गया तो उस पद के लिए एक्सपीरियंस भी आपसे मांगेगा। अगर आप जो है किसी अदर पद के लिए अप्लाई करेंगे जिसमें एक्सपीरियंस नहीं मांगे तो उसमें आपको एक्सपीरियंस नहीं देना है। तो ऐसे आपको क्या करना है फ्रेंड्स, अपनी जानकारी को भरना है और उसके बाद से यहाँ पे आपको जो है सेवन नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब आपने जो अपना प्रोफाइल फिलअप किया है वो सारा जानकारी यहाँ पे खुल के आएगा, आपको अगेन सेवन नेक्स्ट करते चला जाना है। अब यहाँ पे हम अदर डिटेल्स पे आ चुके हैं जो कि मैंने ऑलरेडी फिलअप किया हुआ। अब यहाँ पे सेवन नेक्स्ट करेंगे तो इस प्रकार से आप सभी स्टेप को सेवन नेक्स्ट करते हुए आगे बढ़ेंगे तो इस प्रकार से आप देखेंगे तो आपका अगले स्टेप में पोस्ट प्रीव्यू आ जाएगा। आप जानकारी को वेरीफाई करेंगे। देखिए यहाँ पे समझिए, पहले हमने पहले क्या किया, अपना प्रोफाइल को कंप्लीट किया, हमने यहाँ पे साइन अप किया और उसके बाद हमने प्रोफाइल को कंप्लीट किया। प्रोफाइल कंप्लीट होते ही हमारा डैशबोर्ड ओपन हो गया। डैशबोर्ड ओपन होते ही हमने करंट ओपनिंग पे क्लिक किया और जिस भी पद के लिए हमको फॉर्म भरना था हम उस पर क्लिक किए तो फिर हमारा प्रोफाइल में जो भी जानकारी था वो दिखाना शुरू कर दिया। हम प्रोफाइल को वेरीफाई करते हुए आगे बढ़ते चले गए और जो जो जानकारी मांगा वो सब हम देते चले गए, ठीक है ना, क्योंकि प्रोफाइल ऑलरेडी एक बार अपडेट हो जाता है ना तो वही जानकारी ऑटोमेटिक उठाता है। तो आप देखें यहाँ पे लास्ट में हम आए तो यहाँ पे जो है इस तरह से दिखा दिया कि आपका जो है किस पद के लिए फॉर्म भर रहे हैं, आपका फी अभी अनपेड है, यहाँ पे जानकारी आ रहा है। तो आप वेरीफाई करते हुए नीचे आएंगे और यहाँ पे देखिए सारा जानकारी आ रहा है कि हमने क्या क्या भरा हुआ है। यहाँ पे अपना प्लेस लिखना है, मतलब अपना गांव का नाम लिख दीजिएगा। फिर यहाँ पे आपको सेंटर चूज करना है कि आप एग्जाम सेंटर कहाँ रखना चाहते हो। तो देख रहे हैं ना, यहाँ पे एग्जाम सेंटर आपको खुद से चॉइस करना है। फिर यहाँ पे आपको डिक्लेयर करना है, आपका जो भी एप्लीकेशन फी लगेगा यहाँ पे शो होगा, इसको आपको टिक करना है। फिर आपको पे नाउ पे क्लिक करेंगे, इस तरह से आएगा, एग्री एंड पे पे क्लिक करेंगे। अब आपको एप्लीकेशन फी जो है जमा करना है, यहाँ पे जो भी आपका एप्लीकेशन फी लग रहा है, तो आपके पास डेबिट कार्ड है, नेट Banking वॉलेट है, क्रेडिट कार्ड का भी ऑप्शन है, इसमें से कोई ऑप्शन को चुनाव करेंगे और उसके माध्यम से आप पेमेंट को जमा करेंगे। पेमेंट जमा करने के बाद से आप इसका जो है फाइनल प्रिंट आउट निकाल के अपने पास जो है हार्ड कॉपी सुरक्षित रख लेंगे। तो इस तरह से फ्रेंड्स हमने बात किया कि BSF में जो वैकेंसी निकाली गई है वेरियस पोस्ट पे, उसके लिए आपको कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है। आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, आप कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स किसी नेक्स्ट वीडियो में। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।